वो लोग जिन्होंने वेट लॉस को ट्राइ किया हो वो आपको बता सकते हैं कि वेट को कम करना कितना मुश्किल काम है आपको बहुत सी एकसाइजेज, स्ट्रिक्ट डाइट की जुरुत पड़ेगी और इस प्रॉसेस की सबसे जुरुरी चीज है एक स्ट्रॉंग मेंटल अटिटूड बत कुछ ट्रिक्स हैं जो इस पूरी प्रॉसेस को असान कर सकते हैं बहुत सी नैच्रल हर्ब्स और स्पाइसीज हैं जो वेट लॉस को तेजी से बढ़ा सकती हैं हर्ब्स और स्पाइसीज मील्स में फ्लेवर्स डालने के साथ हेल्थ के लिए भी अच्छी हैं क्योंकि इन में एंटी ऑक्सिदेंट्स, मिनरल्स, वाइटामिन्स और यूनीक मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं इन में से कुछ मेटाबॉलिजम और वेट लॉस को बूस्ट करती हैं तो आपको इने अपनी डेली सप्लिमेंट में एड करना चाहिए चलिए बात करते हैं उन हर्ब्स और स्पाइसीज की जो वेट लॉस में बेनिफिशल हैं जिंजर को कॉमनली बहुसी डिशिज में यूज किया जाता है बट इसे एज वेट लॉस सप्लिमेंट पी लिये चाह सकता है अकॉर्डिंग टू स्टडिज जिंजर एपिटाइट को सुप्रेस करता है और बॉड़ी को डिटॉक्सिफाई करता है और आपको मदद मिलती है कुछ पाउंट्स लूज करने में आप जिंजर टी या जिंजर को सप्लिमेंट की फॉर्म में यूज कर सकते हैं नमबर टू ग्रीन टी ग्रीन टी का वेट लॉस सीक्रेट है इसका कैटेचिन पॉलिफिनोल कॉंटेंट पटिकूरली इजी सीची स्टडिज ये बताती हैं कि ग्रीन टी में अवेलेबल कैटेचिन इसके वेट लॉस बेनिफिट्स के लिए रिस्पॉंसिबल है अगर आपको ग्रीन टी का फ्लेवर अच्छा नहीं लगता देन आप ग्रीन टी को अज़े सप्लिमेंट यूज कर सकते हैं नमबर थ्री स्यान पैपर कैपसाइसिन एक सबस्टांस होता है होट फूड्स चैसे की सायान और चिली पैपर में जो आपके मौथ में बर्निक सैंसेशन प्रेड्यूस करता है कैपसाइसिन को मुटापे से रलने के लिए जाना जाता है जो फैट इश्यूस को स्ट्रिंग करता है कैपसाइसिन में थर्मोचैनिक प्रॉपर्टीज होती है यह आपकी बॉड़ी को slightly temperature बढ़ा देता है और metabolism को 4-5% बढ़ाता है और सैयान पैपर यह चिली पैपर को मिल्स में आड़ करके आपके अपसाइसिन का benefit ले सकते है यह थे कुछ herbs और spices जो आप easily use करके weight loss में help पा सकते हैं बट हाँ most important thing है strict diet और exercise routine को follow करना तब ही जाकर perfect results मिलेंगे अगर आपको यह वीडियो beneficial लगी तो इसे like को share करें till then stay fit and stay healthy